हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel L W D job में। पूरे प्रदेश के स्कूलों में PERMANENT टीचर्स की वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सरस्वती शिशु विद्या मंदिर के लिए आचार्य की वैकेंसी है, जिसमें D El Ed, B T C, B Ed वाले, बी एस टी सी वाले कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पी आर टी की वैकेंसी है, प्राइमरी टीचर्स की, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में वैकेंसी है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में अलग अलग सब्जेक्ट में वैकेंसी आई हुई है। इक्कीस से लेकर पैंतालीस वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं पी आर टी के लिए ग्रेजुएशन के साथ में डी एल एड वाले, और टी जी टी के लिए बी एड वाले कैंडिडेट ग्रेजुएशन के साथ में, पी जी टी के लिए मास्टर डिग्री के साथ में बी एड आपका होना ज़रूरी है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि अगर आपका सब्जेक्ट है तो इसमें ज़रूर आप अप्लाई करें। लास्ट ईयर भी वैकेंसी आई थी, आप लोगों को बताई थी, और इस बार जो है वैकेंसी सितंबर माह में निकाली गई है। चलिए देख लेते हैं कैसे आवेदन करना है। ऑनलाइन ही आप लोगों को आवेदन करना होगा। सबसे पहले देखें, सरस्वती शिशु विद्या मंदिर के आचार्य की आवश्यकता पी आर टी संस्कृत, अंग्रेजी, गणित, टी जी टी में संस्कृत, अंग्रेजी, गणित, रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र, जीव विज्ञान, संगणक और शारीरिक शिक्षा की, पी जी टी में अंग्रेजी, रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, शारीरिक शिक्षा, लेखा शास्त्र, व्यावसायिक शिक्षा और संगणक की वैकेंसी है। इसके अलावा संगीत आचार्य तथा कार्यालय प्रमुख की भी वैकेंसी है। आवेदक की आयु तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस को पैंतालीस वर्ष से अधिक और इक्कीस वर्ष से कम ना हो, ठीक है। यानी न्यूनतम आयु जो है इसमें इक्कीस है और अधिकतम आयु जो है पैंतालीस ईयर है। अब कैसे जो है अप्लाई करना है, लास्ट डेट आप देख लें। यहाँ पर यहाँ पर देखें, सफल अभ्यर्थी को पूरे प्रदेश में आवश्यकता अनुसार, यानी जहाँ भी जरूरत होगी वहाँ पर अपॉइंटमेंट दिया जाएगा। दिनांक सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस से लेकर ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक आवेदन प्रपत्र आप भर सकते हैं। वैकेंसी जो जारी की गई है विद्या विकास समिति झारखंड वनांचल शिक्षा समिति की तरफ से है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ ऊपर दिया हुआ है, ईमेल एड्रेस ऊपर दिया हुआ है। अगर आप पहले से ही रजिस्टर्ड हैं, यानी लास्ट ईयर अगर आपने फॉर्म फिल किया था तो बस लॉगिन करके आगे बढ़ जाना है। और यहाँ पर किस पोस्ट के लिए आप किस सब्जेक्ट में आप अप्लाई करेंगे, तो यहाँ यहाँ पर आपको सिलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। P R T, T G T, P G T, office music, ठीक है। ये सभी पोस्ट आपकी आ चुकी हैं। अभी जो है हम देख लेते हैं, जैसे पी आर टी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ आप पी आर टी पर क्लिक कर लें, प्रोसीड कर लें और फिर ये देखिए पीआरटी में संस्कृत, इंग्लिश, मैथमेटिक्स ये तीन सब्जेक्ट में वैकेंसी है। इंग्लिश लैंग्वेज में ही फिल होगा और यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर ट्वेल्थ के साथ में नहीं, ग्रेजुएशन के साथ में अगर आपने कोई भी ट्रेनिंग की है, डिप्लोमा डिग्री आपका प्राइमरी लेवल का है, डीएलएड किया है या इसके हायर आपकी क्वालिफिकेशन है, सभी अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, आपने बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, डीएलएड किया है, डीएड किया है, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। बस अप्लाई के ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। अभी हम इसको देख लेंगे, पहले टीजीटी की भी देख लेते हैं। तो अब चलिए टीजीटी पर जो है क्लिक करके देख लेते हैं। इसमें ये देखिए टीजीटी के लिए संस्कृत के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना ज़रूरी है। ctet या टेट तो यहाँ पर अभी मुझे नहीं दिखा है, फिलहाल जो है ग्रेजुएशन के साथ में बीएड। इंग्लिश की वैकेंसी, मैथमेटिक्स की, chemistry, physics, biology, physical education teacher, computer. Computer के लिए बीसीए या इसके इक्विवेलेंट कोई ट्रेनिंग, फिजिकल एजुकेशन के लिए बीपीएड या इसके इक्विवेलेंट कोई ट्रेनिंग, ठीक है, बाकी सभी में बीएड। अब देख लेते हैं पीजीटी के लिए। पीजीटी में देखें आप, प्रोसीड कर लेते हैं। थोड़ा सा कई बार जो है ओपन नहीं हो रहा है, लेकिन आप देखते रहें। पीजीटी के लिए सब्जेक्ट मैंने आप लोगों को बता ही दिए हैं। इंग्लिश है, रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, शारीरिक शिक्षा, लेखा शास्त्र, व्यावसायिक शिक्षा और संगणक। ठीक है, जब ओपन हो जाए तब आप उस पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वैकेंसी है विद्या विकास समिति झारखंड वनांचल शिक्षा समिति, और इसमें किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर सिलेक्शन का प्रोसीजर जो है क्या रहेगा, तो अभी यहाँ पर देख लें। लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा आपकी उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस के दिन शनिवार को झारखंड के अंतर्गत निर्धारित केंद्रों पर, और ये आपको पता लग जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप लोगों को बार बार चेक करते रहना है अगर आप अप्लाई करेंगे तो। तो उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को आपकी लिखित परीक्षा होगी, तो ये मैंने आपको बता दिया। एक संगीत वादन में स्नातक के साथ प्रभाकर या समकक्ष कार्यालय प्रमुख के लिए वाणिज्यिक स्नातक के साथ टैली तथा एम एस ऑफिस का ज्ञान जो है अनिवार्य है। हिंदी एवं अंग्रेजी टाइपिंग जानने वाले को वरीयता दी जाएगी। तो यहाँ पर जिनका म्यूज़िक सब्जेक्ट है तो उनको ग्रेजुएशन के साथ में जो म्यूज़िक में आपके कोई भी ट्रेनिंग है, आ, कोई भी जो है म्यूज़िक में आपकी डिप्लोमा डिग्री है, कार्यालय प्रमुख के लिए यानी ऑफिस के लिए कॉमर्स वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। साथ में टैली तथा एम एस ऑफिस का ज्ञान जो है ज़रूरी है। हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग है तो आप लोगों को यहाँ पर वरीयता मिलेगी। सैलरी की यदि हम बात करते हैं तो सैलरी जो है last year twenty five thousand से लेकर eighty one thousand one hundred तक अलग अलग पोस्ट वाइज रखी गई थी। अभी इन्होंने इसमें सैलरी मेंशन नहीं की है, लेकिन जैसे ही न्यूज़पेपर में पब्लिश हो जाएगा तो शायद उसमें जो है ये सैलरी मेंशन कर दें। ठीक है, लास्ट ईयर की जो सैलरी है वो मैंने आप लोगों को बता दी है। तो ये बिल्कुल PERMANENT वैकेंसी है। अगर जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक रहेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.